हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GS crux में। आज के इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं schedules के बारे में। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जब बना तो कुछ चीज़ें जो है आर्टिकल में एक्सप्लेन नहीं कर पाया गया, तो इसके लिए schedules बनाए गए। तो ओरिजिनली जब इंडिपेंडेंस के बाद जो हमारे संविधान में schedules थे वे एट थे, लेकिन बाद में क्या हुआ कि नए चार schedules जोड़े गए। तो ये कैसे जोड़े गए और इन schedules में है क्या, उसके बारे में आज के इस वीडियो में हम देखेंगे। तो सबसे पहले जो पहला schedule था, फर्स्ट schedule, उसमें है कि name of state and their territory, यानी कि जो टेरिटरी है उसका नेम एंड स्टेट जो है उनके बारे में। The name of union territories and its region, तो name of state and their territorial jurisdiction के बारे में इसमें लिखा हुआ है, जो कि अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन में देखें तो आर्टिकल्स एक से लेके चार तक schedule 1 के बारे में बताते हैं, यानी कि जो टेरिटरी के बारे में है उसमें एक्सप्लेनेशन है। अब देखते हैं कि कुछ कमिटीज़ बनी थी स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड, इसके बारे में मैंने यही डेटा लिख रखा है, आप इसको ध्यान से देख लें। जैसे कि सबसे पहला जो स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमेटी बनी वो थी एस के डर कमेटी। एस के डर कमेटी जो है नवंबर 1947 में बनी थी। ये पहली लिंग्विस्टिक प्रोविंस कमीशन के बेस्ड पे कमेटी बनाई गई थी और इनको डिटरमाइन करना था कि कैसे ये लोग वो करेंगे। डर कमीशन जो है वो लिंग्विस्टिक प्रोविंस पे विचार करेगी। तो कमीशन ने डिनाइड किया लिंग्विस्टिक डिवीजन को, but advise to on administrative basis, यानी कि इसने लिंग्विस्टिक डिवीजन को बिल्कुल नकार दिया, लेकिन इसने एडमिनिस्ट्रेटिव बेसिस पे डिवीजन करने के लिए कहा। एस के डर कमेटी में ये नवंबर 47 में आया था। अगली जो कमेटी बनी थी वो थी जेवीपी कमेटी। जेवीपी यानी कि जे से जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया इसके मेंबर्स थे। ये कमेटी दिसंबर 1948 में बनी थी और अप्रैल 1949 में इसने अपना रिपोर्ट सबमिट किया था। इस रिपोर्ट ने भी डिनाइड किया था लिंग्विस्टिक डिवीजन को, यानी कि लैंग्वेज बेस्ड पे जो मांग थी उस समय मांग आ रही थी कि स्टेट्स को लैंग्वेज के बेस पे डिवीजन किया जाए। सबसे पहला जो स्टेट मांग किया था वो आंध्र प्रदेश ने सबसे पहले किया था। अब अक्टूबर 1953 में हुआ कहा कि पुट्टी श्रीरामुलु नाम के एक व्यक्ति जो थे 56 डेज के हंगर स्ट्राइक के बाद मर गए और उनका बस यही इच्छी, उनकी इच्छा थी कि उनका जो स्टेट हो, आंध्रा जो स्टेट हो, आंध्र प्रदेश, वो लिंग्विस्टिक बेस पे इसका डिवीजन हो जाए। तो 1956 में अब इनकी डेथ हो गई तो उसके बाद जो है ये आंध्रा जो अलग लिंग्विस्टिक स्टेट बनाना पड़ा था 1956 में। उसके बाद बहुत सारे और स्टेट्स मांग किए अपने लिंग्विस्टिक डिवीज़न को बनाए रखने के लिए, जैसे कि बॉम्बे को सेपरेट किया गया महाराष्ट्र और गुजरात में, तो ऐसे और कई स्टेट्स है। तो अगला कमेटी जो आया वो फजले अली कमेटी थी, 1955 में आई थी। इसमें थ्री मेंबर्स बॉडी थे, फजले अली, के एम पनिकर और एच एन खुजरू, ये तीन मेंबर थे फजले अली कमेटी में। और 1955 में क्या हुआ कि इस कमेटी ने अपना रिपोर्ट सबमिट किया। ये लैंग्वेज, इसमें का क्या कहा गया कि language should be main basis for state reorganisation, but he denied the one state one formula. उस, इन लोगों ने, फजले अली कमेटी ने ये कहा कि लैंग्वेज जो है ये बेसिस हो सकता है state reorganisation का, लेकिन वन स्टेट वन लैंग्वेज वाला फार्मूला नहीं चलेगा यहाँ, यानी कि जो एक भाषीय प्रदेश नहीं बनेंगे। अब इस कमेटी के आने के बाद 16 नए स्टेट्स और त्री-, तीन यूनियन टेरिटरी जो है इस कमेटी ने रिकमेंड किए थे बनाने के लिए, 16 नए स्टेट्स और तीन यूनियन टेरिटरी। लेकिन इस पे जब विचार हुआ तो पार्लियामेंट ने इसमें 14 स्टेट्स और 6 यूनियन टेरिटरी बनाने की बात रखी। तो ये state reorganisation act 1956 के तहत 14 नए स्टेट बने और 6 यूनियन टेरिटरी बनी। अब इनके नाम मैंने लिख रखे हैं, जैसे कि उन्नीस सौ तिरपन में आंध्रा प्रदेश जो है वो सेपरेट हुआ मद्रास से और आंध्र प्रदेश एक नया स्टेट बना। 1960 में Bombay broken in Maharashtra and Gujarat, यानी कि बॉम्बे जो है वो टूट गया महाराष्ट्र और गुजरात में। उन्नीस सौ बासठ में क्या हुआ कि नागालैंड जो है ये सेपरेट हुआ आसाम से। आसाम में ही नागालैंड पहले था, लेकिन उन्नीस सौ बासठ से पहले, लेकिन उन्नीस सौ बासठ में नागालैंड को सेपरेट किया गया। उन्नीस सौ छाछठ में हरियाणा को सेपरेट किया गया पंजाब से, और 1970 में Himachal Pradesh became the complete state. 1970 में जो है हिमाचल प्रदेश को कंप्लीट स्टेट का स्टेटस दे दिया गया। 1973 में मैसूर को, आ, मैसूर जो बन गया, कर्नाटका से मैसूर बना। फिर 1971 में आ, मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा बिकेम स्टेट। तो मेघालय, त्रिपुरा और मणिपुर से पहले यूटीज थी जिन्हें कि स्टेट्स बना दिए गए। उन्नीस सौ तिहत्तर में मैसूर जो है कर्नाटक बन गया था। 1975 में क्या हुआ था, 1975 में, आ, एक मिनट, हाँ, 1975 में सिक्किम बिकेम स्टेट, सिक्किम को स्टेट का दर्जा दिया गया। 1986 में मिजोरम स्टेट बना और 1986 में ही अरुणाचल जो है प्रदेश जो है स्टेट बन गया है। ये सब नॉर्थ ईस्ट के जितने स्टेट्स है यूटीज थे। 1987 में गोवा को इंडिपेंडेंट मिला और उसी समय एक इंडिपेंडेंट स्टेट बन गया था। इसमें पुर्तगालों का पहले कॉलोनी थी।
2000 में क्या हुआ कि 1 नवंबर को दो, दो सन 2000 में 1 नवंबर को छत्तीसगढ़ बनाया गया एमपी से काटकर, 9 नवंबर को उत्तराखंड बना यूपी से, 15 नवंबर जो है झारखंड बना बिहार से काटकर। तो ये नए स्टेट्स बने। फिर 2 जन जून 2014 को Telangana became state from Andhra, Andhra Pradesh से अलग हुआ तेलंगाना और 2 जून 2014 को ये नया स्टेट बन गया। अभी जम्मू कश्मीर जो है ये यूनियन टेरिटरी बनी है, जम्मू कश्मीर और जम्मू और लद्दाख जो है दो नए यूनियन टेरिटरी बनी है। तो ये 31 अक्टूबर 2019 को ये नए स्टेट्स बने हैं। अब इसमें देखा जाए कि यूनियन टेरिटरीज़ के बारे में हम लोग कुछ देखते हैं कि कितने यूनियन टेरिटरीज़ हैं और इनका डिवीज़न कैसे हुआ है। तो हम देखेंगे कि लगभग एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ यूनियन टेरिटरीज़ जो है इस समय प्रेजेंट है और इन नाइन यूनियन टेरिटरीज़ में कैसी व्यवस्था है उसको हम देखेंगे। जैसे दिल्ली सबसे पहले है तो इसमें लेजिस्लेटिव असेंबली है, यानी कि यहाँ जो है चुनाव होते हैं और यहाँ सीएम का भी इलेक्शन होता है। पौंडीचेरी में भी तीस सीट्स होती है लेजिस्लेटिव असेंबली की और यहाँ पे भी सीएम बनते हैं। जम्मू कश्मीर में भी 107 सीट्स हैं और यहाँ भी सीएम बनेंगे। अभी इसकी व्यवस्था जारी है, अब चुनाव होने वाले हैं। तो दिल्ली में सत्तर लेजिस्लेटिव असेंबली है, यानी कि यहाँ सीएम होंगे। हाई कोर्ट भी है यहाँ पे, हाई कोर्ट जो है दिल्ली का अपना हाई कोर्ट है, सिर्फ दिल्ली ही है जिसका अपना हाई कोर्ट है और सबका किसी का भी हाई कोर्ट नहीं है, इसका दिल्ली हाई कोर्ट है। इसके हेड को क्या कहा जाता है तो लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है इसको इसके हेड को कहा जाता है। पुडुचेरी जो है इसके जो थर्टी मेंबर्स हैं लेजिस्लेटिव असेंबली में, तो यानी कि यहाँ पे सीएम होंगे। जो इसका हाई कोर्ट है यहाँ नहीं है, पुडुचेरी का हाई कोर्ट जो है मद्रास हाई कोर्ट में लगता है और इसके हेड को भी जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर कहते हैं, एलजी। जम्मू कश्मीर में भी सीएम होंगे और जम्मू का अपना हाई कोर्ट है, अपना जो अभी नया जो बना हुआ है, जो जम्मू और लद्दाख बन रहे हैं, इनके जम्मू में हाई कोर्ट होगा और 107 से 124 ये सीट्स हो जाएंगी जब पीओके को इंक्लूड कर लिया जाएगा इंडिया में। तो यहाँ पे भी हेड को एलजी कहा जाएगा। अगला लद्दाख है, लद्दाख में लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं होगी, यानी हाई कोर्ट इसका जम्मू में ही काम करेगा और एलजी यहाँ का हेड होगा। अंडमान एंड निकोबार में भी लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं होगी, सीएम नहीं होंगे, हाई कोर्ट भी अपना नहीं है अंडमान निकोबार का। ये लोग कहाँ वो करते हैं तो ये कोलकाता हाई कोर्ट में अपनी इनकी बेंच लगती है। इनके हेड को एलजी कहा जाता है। चंडीगढ़ में जो है यहाँ पे भी कोई सीएम, कोई लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं है, यहाँ पे भी हाई कोर्ट नहीं है और इसका अपना हाई कोर्ट जो है पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट होगा। इसमें चीफ कमिश्नरी होते हैं, चंडीगढ़ में चीफ कमिश्नरी कहा जाता है जो हेड होते हैं। दादर नगर हवेली में भी, दादर नगर जो है यहाँ पे भी आ, अब दादर नगर और दमन दीव को एक कर दिया गया है, अभी एक अमेंडमेंट आया था उसमें। तो दादर नगर और दमन दीव का भी कोई अपना हाई कोर्ट नहीं है, ना लेजिस्लेटिव असेंबली है। और बॉम्बे हाई कोर्ट में ये दोनों की बेंच लगती है और यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव होते हैं, जो हेड होते हैं उन्हें एडमिनिस्ट्रेटिव कहा जाता है। लक्षद्वीप में भी कोई हाई कोर्ट नहीं है, ना कोई लेजिस्लेटिव है और ना ही यहाँ पे सीएम अपॉइंट होते हैं। इनका जो बेंच लगता है वो एर्नाकुलम हाई कोर्ट जो कि केरला का है वहाँ पे लगता है और इसके हेड को भी एडमिनिस्ट्रेटिव कहा जाता है। अब देखा जाए कि रीजन्स क्या होते हैं यूटीज़ बनाने के, यूनियन टेरिटरीज बनाने के क्या रीजन्स होते हैं, तो तीन तरह से हम लोग रीजन देखेंगे। जैसे पहला रीजन है कि पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन, दूसरा है कल्चरल रीजन, तीसरा है स्ट्रेटेजिकल रीजन। तो पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन यानी कि जब दिल्ली हमारी कैपिटल है तो यदि ये सेंटर के हाथ में न रहे तो इसको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। तो ये जो दिल्ली है ये सेंटर के हाथों में ही रहे, इसलिए इसको यूटीज़ बनाया गया है क्योंकि ये हमारी कैपिटल सिटी है। चंडीगढ़ के लिए पंजाब और हरियाणा में झगड़ा था, इसलिए इसको एडमिनिस्ट्रेटिव बेस पे देखा गया कि ये यूटीज़ रहे तो बेहतर होगा, तो इसको चंडीगढ़ को यूटी बना दिया गया। कल्चरल हेरिटेज में देखेंगे पुडुचेरी, दादर, दमन और लद्दाख जो है, पुडुचेरी में जो है यहाँ कुछ फ्रेंच बस्तियाँ हैं और इसलिए इसको एक सेंट्रल लेवल से कंट्रोल किया जाता है, यूटीज़ से नहीं किया जाता है। दादर नगर और दामन दीव में भी पुर्तगाली कॉलोनीज़ हैं जो कि मीन्स यहाँ रहते हैं लोग, तो इसलिए इसको भी सेंटर से ही कंट्रोल किया जाता है। लद्दाख में एक बौद्ध रिलीजन का बहुत अच्छा केंद्र है जो कि कल्चरल बेस्ड पे इन्हें यूटीज़ को बनाए गए हैं। अब स्ट्रेटेजिकल बेसिस पे देखें तो अंडमान और लक्षद्वीप को बनाया गया, यानी कि यहाँ से अंडमान और लक्षद्वीप जो है यहाँ नेवी रख सकते हैं और नेवी रखने से जो बाहरी जो पानी के रास्ते से अटैक होंगे इंडिया पे, उससे बचने के लिए ये नेवी जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाएंगी। जम्मू कश्मीर की बात करें तो ये भी जो है हमारे सेंटर के कंट्रोल में रहेगा, तो पाकिस्तान और चाइना से भिड़ने के लिए सेंटर बिल्कुल तैयार रहेगा। स्टेट्स के हाथ में अगर पावर रही तो दिक्कत होगी, तो इसलिए स्ट्रेटेजिकल बेसिस पे जम्मू कश्मीर, अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप को इस तरह शामिल किया है, गया है। अब देखा जाए तो फाइव रीजनल काउंसिल हैं इन्हें चेयर करने के लिए, इनको मैनेज करने के लिए। तो होम मिनिस्टर जो है इसके चेयरमैन होते हैं रीजनल काउंसिल के, और मेंबर ऑफ रीजनल काउंसिल कौन-कौन होता है, तो जैसे यूनियन होम मिनिस्टर, सभी सीएम जो कि उस रीजन के हैं, और two other minister of the states.
तो अलग अलग रीजन को पांच रीजन में पूरे इंडिया को बांट दिया गया है, है और इनके कुछ हेड हेडक्वार्टर होते हैं और एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफ यूटी जो होते हैं ये भी इनके मेंबर्स होते हैं, मेंबर्स ऑफ रीजनल काउंसिल। अब देखा जाए पांच क्या कौन कौन सी काउंसिल्स हैं जिन्हें बनाया गया है, तो नॉर्दर्न रीजनल काउंसिल जो है इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में बनाया गया है। इसमें कौन कौन से स्टेट्स आते हैं, तो हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। तो आप जिस स्टेट से हों उस स्टेट के काउंसिल को याद रखें और उसका हेडक्वार्टर जो है उसको याद रखें। जैसे मैं यूपी से हूँ तो सेंट्रल रीजनल काउंसिल जो है इसका हेडक्वार्टर इलाहाबाद में है। तो एमपी, एल, यूपी, यूके और छत्तीसगढ़ का हेडक्वार्टर कहाँ होगा, इलाहाबाद में। ईस्टर्न रीजनल काउंसिल देखें तो इसका हेडक्वार्टर कोलकाता में है, जैसे बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा जैसे राज्य इसमें आएंगे। फिर वेस्टर्न रीजनल काउंसिल का हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसमें कौन कौन से स्टेट आते हैं, तो गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, दादर नगर और दमन दीव आते हैं। अगला जो स्टेट देखें वो है साउथ रीजनल काउंसिल जो जिसका हेडक्वार्टर चेन्नई में है। इसमें आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु, पुडुचेरी और लक्षद्वीप आते हैं। 1971 में जो है नॉर्थ ईस्ट काउंसिल एक्ट बना था जिसका हेडक्वार्टर गुवाहाटी में हुआ और इसमें कौन कौन से स्टेट आते हैं, जैसे आसाम, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, नागालैंड, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम। ये नॉर्थ ईस्ट काउंसिल एक्ट में आते हैं, 1971 में ये बना था। तो ये हमने देखा schedule 1 के बारे में। आ, इसमें हमने देखा था कि नेम ऑफ द स्टेट्स और उनके territorial jurisdiction, name of the union territory and their extent, सारी चीज़ें हमने डिस्कस की जो कि फर्स्ट schedule में मेंशन्ड है, जो कि आर्टिकल 1 से लेकर और 4 तक इसमें दिया हुआ है। तो हमने इस पॉलिटी के इस चैप्टर को देखा और इसको आप schedules ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो है इसको आप salient feature of constitution polity में भी देख सकते हैं, लक्ष्मीकांत सर की जो बुक है, और, और भी आप दूसरी बुक से भी पढ़ सकते हैं। तो ये हमने schedule 1 के बारे में देखा। अगले वीडियो में कुछ नई चीज़ों के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।